बात करते हैं आज की प्रमुख राजनीतिक हलचल की। आज दिन भर राजनीतिक गहमा गहमी रही। कांग्रेस ने आज राजभवन में मार्च किया पेगासस मामले में। इसके अलावा और क्या क्या गतिविधियां हुई, आइए जानते हैं हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट नितेश ओझा से। नितेश, क्या क्या राजनीतिक हलचल आज?
देखिए नीला जी, आज जो कांग्रेस और भारतीय जनता युवा मोर्चा का दो प्रमुख कार्यक्रम है जो आज झारखंड की राजनीति में चर्चा का विषय रहा। पहला है इजराइल स्पाईवेयर पेगासस का मामला, जो आज देश भर में चर्चा का विषय बना हुआ है। इसे लेकर प्रदेश कांग्रेस ने राजभवन घेराव किया है और राज्यपाल को राष्ट्रपति के नाम से ज्ञापन सौंपा है। कांग्रेस की एक और कार्य बैठक हुई थी आउटरीच अभियान, मैं आपको बाद में बता दूंगा आउटरीच अभियान क्या है। और उसके साथ साथ भारतीय जनता युवा मोर्चा ने टोक्यो ओलंपिक में जो भारतीय खेल खिलाड़ियों लोगों ने जो भाग लिया है उसे लेकर एक चीयर अप अभियान शुरू किया गया। कुछ आरजेडी की भी गतिविधि है, मैं भी वो आपको क्लियर कर दूंगा। पहले तो मैं बात करता हूँ कांग्रेस की। कांग्रेस प्रदेश कांग्रेस के नेताओं ने डॉक्टर रामेश्वर उरांव प्रदेश अध्यक्ष उनके नेतृत्व में एक आज राजभवन घेराव का कार्यक्रम किया। मुद्दा था इजरायली स्पाईवेयर पेगासस को लेकर। कांग्रेस का स्पष्ट कहना है कि ये एक तरह से देश को, देश के संविधान को तोड़ने का काम किया गया है। कांग्रेस नेता लोग राज्यपाल से भी मिले हैं, उन्हें ज्ञापन भी राष्ट्रपति के नाम से सौंपा है। उन लोगों का कहना है कि सर्वोच्च न्यायालय की निगरानी में पेगासस जासूसी कांड की निष्पक्ष जांच हो। साथ ही केंद्रीय गृह मंत्री, चूंकि ये गृह मंत्रालय का मामला आता है तो उसके नाते केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के उन लोगों ने इस्तीफे की मांग की है। ये कांग्रेस के एक कार्यक्रम था, एक, एक राष्ट्रव्यापी आउटरीच अभियान अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने शुरू किया है।
आउटरीच कार्यक्रम,
उस कार्यक्रम के तहत जितने भी हर जिले में प्रखंडवार जितने भी लोग मरे हैं कोरोना, कोरोना के कारण, उनका ये लोग डाटा संग्रह कर रहे हैं। तो आज प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव के नेतृत्व में एक बैठक हुई थी। बैठक में सभी जिला अध्यक्षों को कहा गया है कि अपने अपने प्रखंडों की सभी सूची हम लोग को भेजे, यानी पार्टी प्रदेश नेतृत्व को, ताकि इसे केंद्रीय नेतृत्व दिल्ली भेजा जा सके। ये था आपका कांग्रेस का अभियान। अगर हम लोग भारतीय जनता युवा मोर्चा की बात करें तो टोक्यो ओलंपिक में जो भारतीय खिलाड़ियों ने भाग लिया, उनका उत्साह, उनका उत्साह बढ़ाने के लिए एक चीयर अप अभियान भारत भाजपा युवा मोर्चा ने शुरू किया है। इस अभियान के तहत युवा मोर्चा कार्यकर्ता सोशल मीडिया में चीयर्स फॉर इंडिया हैशटैग से एक अभियान चलाएंगे, जिससे इनका उनका दो उद्देश्य है। पहला, जो टोक्यो ओलंपिक में गए हो उनका उत्साह हो, साथ ही युवाओं में खेल की भावना जागृत करे। यह एक भारतीय जनता युवा मोर्चा कार्यक्रम है। एक जो तीसरा, एक छोटे से मैं आपको एक जानकारी देता हूँ राजनीतिक गतिविधि जो कल एक चर्चा का विषय बनेंगे आरजेडी के। आरजेडी के बिहार सरकार के पूर्व मंत्री और आरजेडी के राष्ट्रीय महासचिव श्याम रजक कल रांची आ रहे हैं। ऐसे तो उनका कार्यक्रम कार्यकर्ताओं के साथ बैठक का है, लेकिन जो माना जा रहा है, सूत्रों के हवाले से कहा जा रहा है कि जो अभी हेमंत सरकार में, चूंकि आरजेडी हेमंत सरकार का एक हिस्सा है, एक मंत्री उनके भी, एक विधायक उनके मंत्री है, तो जो बैठक में वो लोग बीस सूत्री को लेकर आरजेडी कार्यकर्ताओं को उचित स्थान मिले उसका वो लोग मांग करेंगे। तो आज।
बोर्ड निगम की भी बातें हो सकती हैं, क्योंकि ये भी मामला आरजेडी बार बार कहती है कि बोर्ड निगम में उनकी प्रतिभा जो भागीदारी है वो सुनिश्चित हो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका नितेश। तो ये थी आज की राजनीतिक हलचल, और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें और ख़बरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए livelagatar के साथ। आप हमें फेसबुक में, इंस्टाग्राम में और डेली हंट में भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।